हेलो गाइस, आप सभी का फिर से स्वागत है इस चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम रोज़गार मेले के बारे में बात करने वाले हैं और ये जो रोज़गार मेला है, मैं आपको बता दूं टोटल यहाँ पर जो है एक से लेकर के आठ जो लोकेशन है वहाँ पर लगने वाला है और जो कि चौदह तारीख से लेकर के इक्कीस दिसंबर 2020 तक के लगेगा। और यहाँ पर जो मुख्यतः चार प्रकार की जो चार सेक्टर की जो कंपनी आने वाली है, ये पहली एस ई एल है और जो दूसरी शिवशक्ति बायोटेक्नोलॉजी है और तीसरी सिक्योरिटी एंड जो इंटेलिजेंस सर्विसेज है और जो चौथी है यशस्वी ग्रुप अकेडमी की तरफ से ये कैंपस लगाया जाने वाला है। तो इन्होंने अपने संयुक्त रूप से नोटिफिकेशन जारी करके बताया हुआ है कि इनकी कंपनी में जिन कैंडिडेट लोगों का दसवीं से लेकर के बारहवीं और आईटीआई तक कंप्लीट हो चुका है या फिर डिप्लोमा भी कंप्लीट हो चुका है, तो वे इनकी इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं और जो इस रोज़गार मेले में भाग ले सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आपको यहाँ पर जो अप्लाई करना होगा और किस डेट में कौन सा जो जगह पर आपको जाना है और साथ ही साथ कुछ नंबर भी प्रोवाइड करूँगा ताकि आपको वहाँ पर कोई प्रॉब्लम ना जाए जाने में, अगर आप जाना चाह रहे हैं तो। एक और बात, अगर आप ऐसे जॉब की इन्फॉर्मेशन पाते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबा सकते हैं और आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं डेली जॉब अपडेट पाने के लिए। तो ये जो है मध्य प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन जिला जो ग्वालियर की तरफ से कैंपस प्लेसमेंट लगाया जाने वाला है, जिसमें चार कंपनियां भाग लेगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका जो ये पोस्टर है और ये जो है आ, मैं पहले आपको बता देता हूँ कि आठ वो जगहें कौन कौन सी है जहाँ पर आपको जाना होगा, या फिर किसी एक में भी चले जाइए आप, या फिर डेली भी आप जो ये कैंपस लगाए जाने वाले हैं चौदह से इक्कीस तक भी आप किसी भी जगह पर जा सकते हैं। तो ये जो है ब्लॉक का नेम आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो बहुत सारे जो जगहों का नाम है, अगर मैंने एक एक करके बताया तो जो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो जैसे कि एग्जांपल के तौर पर पंचायत भवन चिनौर में ये जो चौदह तारीख को कैंपस लगने वाला है और ये जो जो प्रभारी का नाम है और मोबाइल नंबर लिखा हुआ है। तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि अगर आपको एग्जांपल के तौर पर ये मुरार जो ग्राम पंचायत भवन उटीला में ये कैंपस लगने वाला, अगर आप यहाँ पर जाना चाह रहे हैं जो कि इक्कीस तारीख को लगेगा, तो आप जो है मिस्टर नागेश राठौर से जो कम जो संपर्क कर सकते हैं, ये इनका मोबाइल नंबर लिखा हुआ है। तो अब मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि कंपनी में आपको कितनी सैलरी दी जाएगी और आयु की सीमा क्या रखी गई है। तो यहाँ पर जो आप अपने प्रेफरेंस में जो है फिर डाल सकते हैं कि आपको कौन सी कंपनी में जाना होगा। तो ये एस ई एल है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ये जिला सीहोर से आती है। यहाँ पर जो आपकी जॉब लोकेशन होगी, तो यहाँ पर जो धागा बनाने का जो काम किया जाएगा, पद की संख्या जो रहेगी वो साठ है यहाँ पर। और जो योग्यता है पाँचवीं से बारहवीं तक के जो लोग पास हैं वे लोग एलिजिबल होंगे। और जो आयु की सीमा है वो है अठारह से पच्चीस साल। और जो वेतन है यहाँ पर छः हज़ार रुपये प्रशिक्षण के दौरान आपका दिया जाएगा। और जब आप यहाँ पर चुन लिए जाएंगे प्रशिक्षण के बाद तो सैलरी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और जो सुविधाएं हैं, रहना खाना फ्री है और अन्य सुविधाएं भी आपको मिल जाएगी।
और यहाँ पर जो है नोट प्रशिक्षण उपरांत वेतन, पीएफ, ग्रेचुइटी, पेंशन और ईएल और जो सीएल है आदि आपको जो सुविधाएं यहाँ पर दी जाएगी। अब यहाँ पर जो शिव शक्ति बायोटेक्नोलॉजी के बारे में देखा जाए और इसकी जो जॉब लोकेशन रहेगी आपकी भोपाल में होगी। और ये जो है पद संख्या इसकी तीस है, तीस सीट खाली है। और जो योग्यता है यहाँ पर दसवीं पास आपका होना ज़रूरी है। और जो आयु सीमा के बारे में देखा जाए तो उन्नीस से लेकर चौंतीस साल वाले एलिजिबल होंगे। तो बहुत से लोग अभी मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर हमारे तीस साल वालों के लिए भी बनाइए, तो भाई लोग ये आप लोग के लिए भी आ चुका है। और जो वेतन रहेगी यहाँ पर आठ हज़ार से लेकर के बारह हज़ार तक के मिल जाएगा। और जो टीए और डीए और जो पेट्रोल की सुविधा यहाँ पर दी जाएगी आपको। और जो नोट में देखा जाए तो PF, mediclaim, insurance, bike loan अन्य सुविधाएं भी आपको मिल जाएंगी। अब यहाँ पर जो एसआईएस के बारे में देखा जाए यानी कि security and intelligence services private limited, तो ये जो पद संख्या इसकी दो सौ है। और जो योग्यता है आपका दसवीं पास होना चाहिए। और जो आयु सीमा है इक्कीस से लेकर के सैंतीस साल वाले एलिजिबल होंगे। और जो वजन रहना चाहिए आपका क्राइटेरिया रखा गया फिफ्टी सिक्स के जी का। और जो ऊंचाई है वन सिक्सटी एट होनी चाहिए आपकी सेंटीमीटर। और जो वेतनमान है बारह हज़ार से लेकर के सोलह हज़ार तक के आपको पे किया जाएगा। और सुविधाएं जो है रिटायरमेंट की आयु पैंसठ वर्ष निर्धारित की गई है। और जो दस वर्ष की नौकरी पर पेंशन की सुविधा भी आपको मिल जाएगी। और साथ ही साथ इंडियन पब्लिक स्कूल देहरादून में दो बच्चों की पढ़ाई फ्री रहेगी। और साथ जो आपको एक लाख से लेकर के छः लाख तक का दुर्घटना बीमा भी आपको दिया जाएगा कवर। और जो पीएफ की सुविधा भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और जब आप प्रशिक्षण में जाएंगे तो जो प्रशिक्षण की जो ड्यूरेशन रहेगी उस बीच में आपको नौ हज़ार आठ सौ पचास रुपये दिए जाएंगे। जब आप वहाँ पर सिलेक्ट कर लिए जाएंगे तो बारह हज़ार से लेकर के सोलह हज़ार तक की आपकी सैलरी बढ़ा दी जाएगी। और जो यशस्वी चौथी जो लास्ट कंपनी के बारे में देखा जाए तो योग्यता इसकी है पाँचवीं से बारहवीं या फिर आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए। आयु है अठारह से तीस साल और जो वेतन है बारह हज़ार तक के आपका रहेगा। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो कंपनी में जाने के इच्छुक युवा अपने समस्त दस्तावेज साथ में लेकर के आना है, जो कि मैं आपको बताता रहता हूँ बीच बीच में कि कौन से आपको ले जाने होंगे। और जो है ग्रेजुएट स्नातक व्यक्ति तीन माह कंप्यूटर टैली कोर्स पर प्रशिक्षण उपरांत ग्वालियर में नौकरी हेतु संपर्क करें। तो ये तो एक अलग कैटेगरी की बात हो गई। तो आप लोग को मैं बता दे रहा हूँ कि जहाँ पर भी जाना है उनके सामने में जो नंबर लिखा हुआ है आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर जो इसको डाउनलोड करने का भी लिंक मैं आपको नीचे में दे दूंगा। और अगर नहीं भी मिला तो आप यहाँ से जो नोट कर लीजिए फटाफट और यहाँ पर जो आपको कॉल कर लेना होगा। तो कुछ और डाउट है या क्वेश्चन है तो मुझे आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। अब मिलते हैं आपसे नए जॉब की इन्फॉर्मेशन के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अब मिलते हैं आपसे नए जॉब की इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।